तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, कल नेशनल सिनेमा डे में जो तबाही मचाई है तीनों फिल्मों ने, किसने Fukrey 3, Jawan और mission Raniganj, इन तीनों की ऑफिशियल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की फाइनल रिपोर्ट आ चुकी है कल की।
तो हेलो एंड welcome cinema day में तबाही मचाई फिल्मों Jawan mission Raniganj इन तीनों की फाइनल रिपोर्ट आ चुकी है कि सुबह से लेकर
कल सुबह से लेकर रात तक क्या उत्पात मचाया है, क्या उधम मचाया है, सभी बातों पर अभी चर्चा करेंगे, कितनी कलेक्शन कौन सी मूवी ने कल को करी है।
और हम मचाए वो
तो मैं आपको पहले बताऊं तो कल 6 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने कल थिएटर में दस्तक दी है, मतलब थिएटर्स जाकर इन तीनों फिल्मों को लगातार देखा है 6 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने।
पहले बताऊं तो देखा ज़्यादा लोग
वो इसलिए भी मुमकिन हो पाया क्योंकि कल कोई भी बड़े-बड़े मल्टीप्लेक्सेस में भी 99 रुपीज़ के टिकट प्राइस थे और हर एक फिल्म के लिए थे, ना कि Jawan, mission Raniganj, Fukrey 3 और भी 2-3 फिल्में थीं like thank you for coming.
पाया क्योंकि कल टिकट प्राइस फ़िल्म के लिए
तो mission raniganj की बात करते हैं सबसे पहले।
सबसे
mission raniganj सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली मूवी थी कल के दिन में।
वाली मूवी कल के दिन
और दिल्ली और मुंबई का अगर मैं बताऊं तो 90 प्लस परसेंट की ऑक्यूपेंसी नाइट में देखने को मिली थी कल रात में सिर्फ mission raniganj को।
बताऊँ तो प्लस परसेंट में देखने कल रात
और जो कल 99 रुपीज़ का जो सस्ता टिकट करा, मतलब अभी तक ऐसा था कि mission raniganj के पास इतने ज़्यादा कोई अच्छा कलेक्शन नहीं आने को देखने को मिल रहा था, 1 करोड़ 1.5 करोड़ ऐसे कमाई देखने को मिल रही थी।
ज़्यादा देखने को मिल रहा कमाई देखने को मिल एक आध बार चार करोड़
एक आध बार ही लगभग 3 या 4 करोड़ की कमाई करते नजर आई थी और एक कल के दिन कमाई करते नजर आई है।
और एक नज़र आई है।
तो वहाँ से मेकर्स ने एक ये सबक लिया कि यार टिकट की प्राइस अगर सही कर देते हैं तो यस क्राउड आएगा, लोग आएंगे।
वहाँ सबक लिया प्राइस कर देते हैं लोग
तो आज क्या करा उन्होंने, buy one get one free कर दिया, मतलब टिकट के प्राइस सस्ते नहीं करे, बात वही पड़ गई, जो भी प्राइस होगा ढाई सौ दो सौ जितना भी प्राइस होगा उसमें बाई वन गेट वन कर दिया।
बात वो तो
जनता को इससे फ़ायदा ही है। और ये बुक माई शो में करा गया है, वो भी एक कूपन कोड लगाकर शायद रानीगंज करके होगा।
बुक माई कोड लगा करके
ऑस्कर के लिए भी ट्राई किया गया है मूवी को, भाई साहब ज़बरदस्त तरीके से ऑस्कर के लिए मूवी को भेजा गया है।
लिए भेजा गया डायरेक्टर
तो इसके डायरेक्टर कौन है? टीनू देसाई, जो रुस्तम जैसी मूवी बना चुके हैं और जिसको हम देख चुके हैं, जो ज़बरदस्त मूवी थी, जिसके लिए अक्षय कुमार को नेशनल अवार्ड से नवाजा गया था। तो मूवी ने कल mission raniganj ने कितनी कमाई करी, 4.75 करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन किया था।
नवाजा गया।
तो कल एंड ऑफ the day तक mission raniganj का टोटल कलेक्शन कितना हो चुका था, 23 करोड़ का total net Indian collection.
कलेक्शन किया था।
Overseas से ये मूवी अभी तक कितना कमा चुकी है, मतलब कल एंड ऑफ the day तक 4.20 करोड़, मतलब 4 करोड़ 20 लाख का कलेक्शन ये मूवी कल कर चुकी थी।
एंड ऑफ़
नेट इंडियन ग्रॉस से हो गया था कल तक का 27 करोड़ 20 लाख रुपए के आसपास।
हो गया था कल लाख रुपए
और पूरी दुनिया से ये मूवी कल एंड ऑफ the day तक नेशनल सिनेमा डे में 31 करोड़ 15 लाख का ह्यूज कलेक्शन कर चुकी थी।
सिनेमा करोड़ पंद्रह लाख कलेक्शन कर चुके हैं।
तो देखा जाए तो बहुत कम ग्रोथ है, बहुत स्लो ग्रोथ है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ स्लो देखने को मिल रही है।
देखा जाए तो स्लो बहुत ज़्यादा मिल रही है।
वो इसलिए भी क्योंकि प्राइस बहुत ज़्यादा हाई है और लोगों के पास अब पैसे की कमी हो चुकी है, उन्हें बजट मेंटेन भी करके रखना पड़ता है।
लोगों के पास मेंटेन करके रखना पड़ता है।
तो yes, buy one get one का जो ऑफर चलाया है वो आज सैटरडे में अच्छा खासा उसका रेस्पॉन्स देखने को मिल रहा है।
ऑफ़र चला सैटरडे में अच्छा खासा मिल रहा है।
तो कल की तरह आज भी mission raniganj लगभग 2.5 से 3 करोड़ की कमाई करते नजर आ रही है और कल संडे है तो कल संडे को भी अच्छी खासी कमाई करते नजर आएगी।
आज
तो अभी नेशनल सिनेमा डे की बात करेंगे, कल का दिन बहुत ऐतिहासिक दिन था, हिस्टोरिकल डे था इन तीनों ही फिल्मों के लिए और इंडियन में बॉलीवुड सिनेमा के लिए, मैं कह रहा हूँ हिंदी सिनेमा के लिए बहुत ही मेमोरेबल डे था।
आई थी। बात करें कल का दिन ऐतिहासिक हिस्टोरिकल फ़िल्म मेमोरेबल अगर मैं बात बताऊँ
Fukrey 3 की अगर मैं बात बताऊँ तो Fukrey 3 ने भी ज़बरदस्त तरीके से धमाल मचाया है। कल Fukrey 3 ने 5.10 करोड़ की कलेक्शन किया, मतलब 5 करोड़ 10 लाख का कलेक्शन किया है ओवरऑल डे में।
लाख कलेक्शन ओवरऑल में
और अभी तक मतलब कल एंड ऑफ the day तक ये मूवी कमा चुकी थी कितना, छियासी करोड़ उनतालीस लाख रुपए टोटल कमाई कर चुकी थी नेट इंडियन कलेक्शन से।
लाख टोटल कमाई कर ओवरसीज
ओवरसीज से कल एंड ऑफ the day तक ये मूवी कितना कमा चुकी थी, तेरह करोड़ पचास लाख के आसपास। ग्रॉस कलेक्शन हो चुका था इस मूवी का 102 करोड़ के आसपास।
कलेक्शन हो चुका था इस मूवी का 102 करोड़ के पूरी दुनिया में ये
और पूरी दुनिया में ये मूवी कल एंड ऑफ the day तक world wide box office collection 115 crore 50 lakh का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी।
world wide box office पचास लाख ह्यूज कलेक्शन कर Fukrey
तो Fukrey 3 ज़बरदस्त कलेक्शन करते नजर आई है। कल नेशनल सिनेमा डे में Jawan और mission raniganj और Fukrey 3 में सबसे ज़्यादा कलेक्शन जो है Fukrey 3 लेकर आई है, लेकिन सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म थी mission raniganj.
सबसे ज़्यादा लेकर जाने मिशन Jawan
तो इसी के साथ Jawan की बात करें तो Jawan ने भी ज़बरदस्त तरीके से धमाल मचाया है, जबकि कल Jawan का सैंतीसवां दिन था, 37 दिन पुरानी हो चुकी है ये मूवी, उसके बावजूद भी जो ज़बरदस्त mission raniganj और Fukrey 3 से कंधे से कंधा मिलाकर जो मूवी ने ग्रोथ करी है भाई, अमेजिंग।
सैंतीसवां दिन था। बावजूद भी जो ज़बरदस्त भाई
कल फुल डे ऑक्यूपेंसी थी 42 42% की, जिसमें नाइट में ऑक्यूपेंसी इसकी उछाल कितनी मार गई थी, 85% की ऑक्यूपेंसी हो गई थी नाइट के टाइम पर कल एंड ऑफ the day तक।
ऑक्यूपेंसी नाइट में कितनी मार फाइव नाइट के कल एंड से अगर मैं पाँच कलेक्शन ये मूवी कर चुकी
और कल हिंदी से अगर मैं बताऊं तो 5 करोड़ का कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी। और नेट टोटल कलेक्शन ये मूवी कितना कर चुकी थी ऑल ओवर, मतलब तीनों लैंग्वेज को मिलाकर, तमिल तेलुगु हिंदी को मिलाकर 5.04 करोड़ मीन्स 5 करोड़ 4 लाख का कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी।
मिला five point फोर करोड़ चार कलेक्शन मूवी
तो वही मैं कह रहा हूँ, Fukrey 3 ने कल सबसे ज़्यादा कलेक्शन किया है नेट इंडियन कलेक्शन के मामले में 5 करोड़ 10 लाख, और Jawan ने कितना किया है 5 करोड़ 4 लाख।
पाँच करोड़ दस लाख ने कितना किया है?
उसके बाद आती है mission raniganj, जो सेकंड नंबर पे इसने कमाई करी और ज़बरदस्त कमाई करी, मतलब इतनी पुरानी मूवी होने के बावजूद भी सेकंड नंबर पर कमाई कर रही है।
कमाई पुरानी मूवी होने के बावजूद भी सेकंड कमाई
ताज़ी ताज़ी फिल्में जो अभी करके रिलीज हुई हैं उनको खदेड़ रही है, उनको टक्कर दे रही है।
उनको टक्कर दे कल एंड कितना हो चुका था?
तो हिंदी से कल एंड ऑफ the day तक कितना हो चुका था, 574 करोड़ 25 लाख का कलेक्शन हो चुका था।
पाँच सौ करोड़ पच्चीस लाख का
तमिल तेलुगु से ये कल एंड ऑफ the day तक हो चुका था 60 करोड़ 18 लाख का।
तक हो करोड़ अठारह लाख टोटल नेट कलेक्शन कितना हो चुका था?
टोटल नेट कलेक्शन अब कितना हो चुका था कल तक का, 634 करोड़ 43 लाख का।
कल तक का छः सौ चौंतीस करोड़ तैंतालीस लाख का।
ओवरसीज से ये मूवी कल एंड ऑफ the day तक कितना कमा चुकी थी, 381 करोड़ 60 लाख, और ग्रॉस कलेक्शन हो चुका था 750 करोड़ तिरपन लाख।
कल एंड कितना कमा चुकी थी? साठ क्रॉस पचास दुनिया से एंड ऑफ़ the day तक ग्यारह सौ करोड़ तेरह लाख ह्यूज कलेक्शन कर आज सैटरडे में भी ज़बरदस्त कमाई तो आज सैटरडे की ऑफिशियल कल को आ जाएगी, आपको बता दूँगा।
पूरी दुनिया से ये मूवी कल एंड ऑफ the day तक 1132 करोड़ 13 लाख का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन कर चुकी थी। और आज सैटरडे में भी ज़बरदस्त ग्रोथ कर रही है, ज़बरदस्त कमाई कर रही है। तो आज सैटरडे की जितनी भी ऑफिशियल रिपोर्ट कल को आ जाएगी वो आपको कल को बता दूंगा। तो आज भी ज़बरदस्त कमाई करते नजर आ रही है।
आज ज़बरदस्त करते नज़र आ रही है।
तो ये मूवी अभी कल एंड ऑफ the day तक कितनी कमाई कर चुकी थी, ग्यारह करोड़।
ये कल एंड चुकी थी
तो साढ़े ग्यारह सौ करोड़ कंप्लीट करने में मात्र इसे सात से आठ दिन और लगेंगे, क्योंकि आज और कल इन दोनों ही दिनों में बहुत ही ज़बरदस्त कलेक्शन आने वाली है, ह्यूज कलेक्शन आने वाली है।
मात्र चार दिन और क्योंकि आज दिनों में बहुत आने वाली आने तीनों
बाकी तीनों फिल्मों ने अच्छी खासी कमाई करी, अच्छा खासा उत्पात मचाया, उधम मचाया। National cinema day historical memorable बनाते हुए इन तीनों फिल्मों ने ज़बरदस्त तरीके से कमाई करी है, वो भी 99 रुपीज़ के टिकट प्राइस होने के बावजूद।
cinema तीनों प्राइस
तो आप लोगों को तीनों में से कौन सी फिल्म बेस्ट लगी है, अगर आपने देख ली है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना।
तो आप लोग कौन सी बेस्ट देख।
बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।
वीडियो में।